नमो जनानम। मंत्र सिद्धि, मंत्र साधना, मंत्र जप, मंत्र की शक्ति का जागरण, इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न, बहुत सारी जिज्ञासाएं और उन सभी जिज्ञासाओं में जो सबसे महत्वपूर्ण जिज्ञासा है कि मंत्र की शक्ति का जागरण कैसे हो या मंत्र की सिद्धि कैसे होती है। तो मंत्र की सिद्धि से पूर्व साधक के लक्षण, साधक के भीतर कौन से गुण समाहित होने चाहिए, इसके बारे में आचार्यों ने जो वर्णन किया है उसमें सबसे पहला गुण लिखा है श्रद्धा। मंत्र साधक का सबसे आवश्यक गुण है श्रद्धा। अगर श्रद्धा गुण हमारे अंतरंग में नहीं है, हमारे भावों में नहीं है, तो आप समझ जाएं कि आप अच्छे मंत्र साधक नहीं हो सकते। मंत्र साधना में यदि सफलता हासिल करनी है तो श्रद्धा का होना बहुत जरूरी है। श्रद्धा के पश्चात दूसरा गुण है समर्पण। समर्पण का होना बहुत जरूरी है। सम्यक रूपेण अर्पण का जो भाव है वह है समर्पण का भाव है। तो ये दोनों भाव एक श्रेष्ठ मंत्र साधक के लिए आवश्यक हैं। मंत्र की शक्ति का जागरण करना है, मंत्र की सिद्धि पानी है, मंत्र से अपने जीवन में, करियर में उन्नति पानी है, सफलता हासिल करनी है, या कि मंत्र के द्वारा अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करनी है, तो सबसे पहले इन दोनों गुणों को अपने अंतरंग में आपको पैदा करना होगा। ये दो गुण बहुत जरूरी हैं। पहला गुण श्रद्धा, दूसरा है समर्पण। श्रद्धा का सामान्य अर्थ विश्वास भी है, भरोसा भी है। श्रद्धा किस पर करनी है? तो सबसे पहली श्रद्धा करनी है परमपिता परमात्मा पर, जो हम सबके जीवन का रक्षक है, जिसके प्रति हम समर्पण भाव से भर करके अपनी याचना, अपनी प्रार्थना, अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए मंत्र साधना कर रहे हैं। तो अपने इष्ट, अपने आराध्य, अपने पूज्य प्रभु के प्रति, परमात्मा के प्रति, वे पंच परमेष्ठी हो सकते हैं, वे हमारे प्रभु हो सकते हैं, हमारे भगवान हो सकते हैं, हमारे गुरु हो सकते हैं। तो जो भी हमारे इष्ट हैं, जो भी हमारे आराध्य हैं, उनके प्रति समर्पण और श्रद्धा का भाव। इसके पश्चात फिर मंत्र पर श्रद्धा होना बहुत जरूरी है। जिस मंत्र की हम साधना कर रहे हैं उस मंत्र पर यदि आपको भरोसा नहीं है तो आप कितनी भी माला जपें, कितनी भी माला फेरें, कितनी भी बार आप मंत्र का जाप करें, आपका मंत्र सफल सिद्ध नहीं होगा।
और मंत्र पर यदि आपको भरोसा हो गया है, मंत्र पर यदि आपकी श्रद्धा हो गई है, तो वह मंत्र कम समय में ही काम करके जाएगा, मंत्र कम समय में ही सिद्धि प्राप्त करके जाएगा। तो इसलिए मंत्र पर श्रद्धा का होना बहुत जरूरी है, मंत्र पर विश्वास और भरोसे का होना बहुत जरूरी है। और इसके बाद तीसरा भरोसा है स्वयं पर, प्रभु पर, मंत्र पर और फिर स्वयं पर। ये तीन भरोसे, ये तीन श्रद्धा बहुत जरूरी हैं मंत्र साधना में। तो हमें अपने परमात्मा पर विश्वास तो होता ही है। आचार्यों ने इसी श्रद्धा को सम्यक दर्शन के रूप में स्वीकार किया है। तो एक अच्छा साधक सम्यक दृष्टि साधक है और सम्यक दर्शन प्राप्त करने के लिए तत्वार्थ श्रद्धानम सम्यक दर्शनम, आचार्य उमा स्वामी महाराज ने तत्वार्थ सूत्र ग्रंथ में सम्यक दृष्टि होने की जो परिभाषा, सबसे पहली परिभाषा बताई है, वो बताई है कि एक अच्छा साधक, एक अच्छा सम्यक दृष्टि वही हो सकता है जिसके अंतरंग में जीवादि पदार्थों के प्रति श्रद्धा का भाव है, श्रद्धान का भाव है। तो परमात्मा पर विश्वास, मंत्र के बीजाक्षरों पर विश्वास, मंत्र के अक्षरों पर विश्वास और फिर स्वयं अपनी आत्मशक्ति पर विश्वास, जिसे हम आत्मविश्वास भी कहते हैं कि मैं जो मंत्र साधना कर रहा हूं, मैं जो मंत्र शक्ति का जागरण कर रहा हूं, मैं जो मंत्र सिद्धि करना चाह रहा हूं, तो मेरे अंदर इतनी शक्ति है कि मैं इस मंत्र को सफल करूंगा। मेरे अंदर इतनी पावर है कि मैं इस मंत्र की शक्ति को जगाऊंगा। मैं मंत्र सिद्धि होने तक डगमगाऊंगा नहीं, परेशान नहीं होऊंगा। तो ये अपनी आत्मशक्ति पर विश्वास, इसे हम आत्मविश्वास भी कहते हैं। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस ये जितना जरूरी है उतना ही मंत्र पर भी भरोसा होना बहुत जरूरी है। मंत्र पर भरोसे के बारे में एक बहुत अच्छा कथानक जैन ग्रंथों में मैंने पढ़ा। ललितांग नामक राजकुमार अपनी किसी स्त्री के प्रेम के वशीभूत होकर के एक रानी का हार चुरा लेता है। रानी के हार में बहुत सारे ऐसे जगमगाते हुए हीरे, पन्ना, माणिक इत्यादि रत्न लगे हुए होते हैं और उस ललितांग राजकुमार के पास में कुछ ऐसी साधना होती है कि वह किसी को दिखाई नहीं पड़ता। हार चुराने के पश्चात तो खुद ललितांग नामक राजकुमार दिखाई तो नहीं पड़ रहा है, लेकिन उसके हाथ में जो हार है वो दिखाई पड़ रहा है। तो हार को देख करके सैनिक उसके पीछे पीछे भागते हैं। रास्ते में एक सेठ जी दिखाई पड़ते हैं और वो सेठ जी एक पेड़ के ऊपर एक रस्सी का छींका बना करके, रस्सी का एक झूला टाइप का बना करके और नीचे कुछ अस्त्र शस्त्र नुकीले चाकू इत्यादि लगा करके वो बार बार उस झूले पर जाके बैठते हैं, कुछ मंत्र बुदबुदाते हैं और फिर वापस नीचे उतर आते हैं।
ललितांग नामक राजकुमार से रहा नहीं गया, बार बार ऐसा करते देखते हुए कि चढ़ रहे हो उतर रहे हो, चढ़ रहे हो उतर रहे हो, तो सेठ जी से बरबस होकर पूछ लिया, क्या कर रहे हो सेठ जी आप? तो सेठ जी ने कहा कि मैं एक मंत्र की सिद्धि कर रहा हूं। सिद्धि कैसे होगी? बोले, मुझे मंत्र की साधना के समय मंत्र जाप करते करते मुझे इस झूले की सारी रस्सियों को काटना है, एक बार में, एक ही बार में सारी रस्सियों को काटना है। और जैसे ही मंत्र की सिद्धि होगी तो मैं अधर में ही रह जाऊंगा, अंतरिक्ष में रह जाऊंगा, इन नुकीले जो तीक्ष्ण अस्त्र हैं, शस्त्र हैं, इनके ऊपर नहीं गिरूंगा। तो क्या दिक्कत आ रही है? बोले, जैसे मैं झूले पे पहुंचता हूं तो मेरे मन में शंका आ जाती है, अगर बाई देवे, अगर मंत्र का सिद्ध नहीं हुआ, मंत्र की शक्ति जागृत नहीं हुई, मंत्र सिद्धि नहीं हुई, तो मैं तो इन नुकीले अस्त्र शस्त्रों पर गिर के मर जाऊंगा।